हेलो, आज हम लोग इस वीडियो के थ्रू जानेंगे कुछ कॉमन फूड ग्रुप्स के बारे में और उससे हमें कितना कैलोरी मिलता है। तो ये कैलोरी क्या होता है? आ, हर किसी को काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। जैसे गाड़ी को चलने के लिए ईंधन की ज़रूरत होती है, उसी तरह हमारे शरीर को भी विभिन्न कामों के लिए जो ऊर्जा यानी कि एनर्जी की ज़रूरत होती है, उसे ही कैलोरी कहते हैं। कैलोरी को फूड से हम लोग लेते हैं, इसलिए हर फूड जो हम खाते हैं उसमें कैलोरी होती है। तो आइए जानते हैं कुछ कॉमन फूड ग्रुप्स के बारे में और उससे हमें कितना कैलोरी मिलता है। जैसे एक पराठा खाने से लगभग हमें 150 कैलोरी मिल जाता है। ब्रेड के दो स्लाइसेस से हमें लगभग 170 कैलोरी मिलता है। पोहा या उपमा, एक कप पोहा या उपमा लेने से 270 कैलोरी मिल जाता है। इडली, दो इडली खाने से लगभग 150 कैलोरी मिल जाता है। आधा कप दाल में हमें 100 कैलोरी मिल जाता है। आइसक्रीम आधा कप में लगभग 200 कैलोरी मिल जाता है। एक बॉयल अंडा एक बॉयल एग में लगभग 90 कैलोरी हमें मिल जाता है। तो अब आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमें एक दिन में कितनी कैलोरी लेनी चाहिए। सो मैं आपको ये बता दूं, हर व्यक्ति में कैलोरी की खपत अलग अलग होती है। यह उसकी उम्र, आकार, लंबाई, सेक्स और दिनचर्या पर निर्भर करती है। इसलिए यह अलग अलग व्यक्तियों में असमान होती है। हमें रोज़ कितनी कैलोरी लेनी चाहिए इसका पता ठीक ठीक तभी लगाया जा सकता है जबकि हम अपना फिजियोलॉजिकल टेस्ट करवाएं। एक औसत आकार की महिला की दिनचर्या औसत है, उसके लिए मोटे तौर पर 2000 कैलोरी एक दिन में लेना आवश्यक है। Thank you.